Viewers, welcome to my channel Nisha education. और आज हम वैश्वीकरण, जिसको हम इंग्लिश में ग्लोबलाइजेशन कहते हैं, उसका मीनिंग समझेंगे। तो मैं एग्जाम्पल से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। देखिए, जब हम कोई भी वस्तु, ठीक है, हम कोई भी वस्तु अगर हम घर में रखते हैं, मान लीजिए हम घर में बहुत सारा कपड़ा लेके बैठ जाते हैं, ठीक है, कपड़े की दुकान लगा लेते हैं घर के अंदर, तो क्या वहाँ पे वो इतना बिकेगा या हमें इतना प्रॉफिट वहाँ पर होगा? नहीं ना। अगर हम वही दुकान किसी मार्केट में कर लें तो और ज़्यादा प्रॉफिट होगा। और फिर हम सोचने लग जाएं कि उसकी ब्रांच खुल जाए या वो दूसरे शहर में भी चली जाए या किसी बड़, बड़ी मार्केट में हो, तो क्या होगा, और भी ज़्यादा प्रॉफिट होगा। वैसे ही देश जो हैं, एक देश में ना होकर दूसरे देशों में, बल्कि पूरे विश्व के, पूरी दुनिया के देशों में अपना सामान जो है पहुंचाना चाहते हैं। सिर्फ सामान ही नहीं बल्कि राजनीति, संस्कृति, ठीक है, सारी चीज़ें जो हैं इनका आदान प्रदान होता है, इनका आयात और निर्यात होता है। ये आती भी हैं और जाती भी हैं, यहाँ तक कि बीमारियाँ भी। बीमारियाँ का कोई आदान प्रदान करना तो नहीं चाहता, लेकिन वो गलती से हो जाती हैं। जैसे कि आप कोरोना को भी देख सकते हैं कि कोई इसको जानबूझ के नहीं लाया, लेकिन वो आ गई है, बल्कि पूरी दुनिया में फैल गई है। तो ये भी वैश्वीकरण ही है, ठीक है। तो वैश्वीकरण का जो तात्पर्य है वो घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्वीकरण अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण है। मतलब हमारी जो घरेलू अर्थव्यवस्था है, ठीक है, एक देश में जो हमारी अर्थव्यवस्था है उसका जो एकीकरण है, उसका जो जुड़ाव है, वो पूरे विश्व के साथ होता है, पूरी दुनिया के साथ होता है। पूरी दुनिया को वो जो है अपना सामान, माल, जो भी चीज़ें हैं, ठीक है, निर्यात भी करता है, उसका मतलब दूसरे देशों में भेजता भी है और आयात भी करता है। आयात मतलब दूसरे देशों से खरीदता भी है। तो हम खाली ये नहीं कह कह सकते कि ये सिर्फ अर्थव्यवस्था तक ही सीमित है। इसमें दुनिया के सभी देश एक दूसरे से आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक रूप से जो हैं जुड़े हुए होते हैं। इन तीनों रूपों से जो है एक दूसरे से संबंध रखते हैं। क्योंकि आप देख ही सकते हैं, आपने क्या पचास साल पहले अगर कोई भी मूवी या कुछ भी आपने देखा है, कोई पिक्चर देखी है, पिक देखी है, कुछ भी देखा है, तो क्या आपने उसमें जीन्स पहने हुए, ठीक है, लड़कों को या लड़कियों को, पहले लड़के जीन्स नहीं पहनते थे, लड़कियां भी नहीं पहनती थी। तो ये हमारा कल्चर नहीं है। मैं ये नहीं कह रही ये बुरा है, ये अच्छा है, जिसको जैसा पसंद आए उसको वैसा पहनना चाहिए, ठीक है। लेकिन मैं ये कह रही हूँ ये हमारा कल्चर नहीं है, ठीक है। हमारे यहाँ जो है लड़कों को धोती वगैरह ये सब पहनते थे और लड़कियाँ सूट सलवार वगैरह ये सब पहनती थी, है ना। लेकिन दूसरे देशों का जो कल्चर है वो हमारे देशों में आ रहा है। और आपने कभी अंग्रेज़ों को साड़ी पहनते हुए देखा है? लेकिन आजकल अंग्रेज़ साड़ियाँ भी पहनते हैं और चूड़ियाँ भी पहनते हैं, बिंदी भी लगाते हैं। तो ये क्या है? ये सांस्कृतिक आदान प्रदान है।
जब हम किसी देश में सिर्फ ऐसा नहीं कि आर्थिक, सिर्फ आर्थिक तात्पर्य से जाते हैं, सिर्फ आर्थिक उससे जाते हैं, ये राजनीति का भी आदान प्रदान करता है, आइडियाज़ का भी आदान प्रदान करता है, ठीक है। और ये सकारात्मक और नकारात्मक दोनों हो सकता है। जैसे कि हम दूसरे देशों में अपना सामान जाकर बेच रहे हैं, हमारी संस्कृति दूसरे देशों में अपनाई जा रही है, बहुत अच्छे प्रभाव हमें दिखाई दे रहे हैं कि हाँ बहुत सारा प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन बहुत सारी इसमें नकारात्मक चीज़ें भी तो हैं, जैसे कि दूसरे देश हमारे देश में सामान आके बेच रहे हैं और उनका सामान सस्ता है, इसलिए हमारे देश का सामान खुद हमारे देश में बिक नहीं पा रहा। जैसे कि चाइना का सामान लोग ज़्यादा ख़रीदना पसंद करते हैं क्योंकि वो सस्ता होता है, बेशक टिकाऊ नहीं होता पर सस्ता तो होता ही है, गरीबों की हेल्प तो हो ही जाती है। तो इस तरीके से और दूसरे देशों की संस्कृति हमारे देश में आ रही है, जिससे क्या है कि हमारे देश की जो संस्कृति है वो बेकार हो रही है, ठीक है। उसका जो, खैर ये इतना लंबा टॉपिक नहीं था। तो वैश्वीकरण का तात्पर्य सीधा सीधा है, वैश्वीकरण का तात्पर्य घरेलू अर्थव्यवस्था का वैश्विक अर्थव्यवस्था के साथ एकीकरण है। इसमें दुनिया के सभी देश आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक रूप से जो है संबंध रखते हैं और इसके दोनों प्रकार होते हैं, नकारात्मक और सकारात्मक। ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें पूरे विश्व के लोग, ठीक है, पूरी दुनिया के लोग मिलकर एक समाज बनाते हैं। इसका आशय एक ऐसे देश की अर्थव्यवस्था या फिर विश्व की अन्य अर्थव्यवस्थाओं के साथ जुड़ाव से है, जिसे हम वैश्वीकरण कह सकते हैं। एक तरीके से आप पूरी मार्केट समझिए, पूरे विश्व को, पूरी दुनिया को आप एक मार्केट समझ सकते हैं, ठीक है। एक मार्केट की तरह है और जिसमें कोई भी अपना सामान जो है या कुछ भी, कोई आइडिया है, कुछ भी है, वो बेच सकता है और खरीद सकता है। तो it is the process of interaction and integration among people, companies and government worldwide. करण जो है समझ में आ गया होगा क्या है। और इसी टाइप की वीडियोस मैं बनाती रहती हूँ, तो इस टाइप की वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप और अगर आपको किसी वर्ड का मीनिंग चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में प्लीज़ पूछें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.